हाँ, वितान भाग सेकंड का Chapter नंबर 3 अतीत में दबे पाँव, ये जो Chapter नंबर 3 है इसका अपन पाठ का सारांश पढ़ेंगे। क्वेश्चन आंसर बहुत ही टॉप लेवल से अपन ने कर लिए हैं, लेकिन पाठ का सार पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है। दूसरी बात ये, जितने भी पाठ के सार हैं एक से बड़े एक है, बहुत कुछ आपके राइटिंग प्रैक्टिस करवा देंगे, लाइफ में बहुत काम आएंगे। इनसे कहते हैं ना माइंड का डेवलपमेंट होता है। ऐसे स्टोरी जैसे नॉवल क्यों पढ़ते हैं, ये नॉवल वगैरह पढ़ना है, कहानियाँ, ये कुछ उपन्यास पढ़ना है, इसलिए तो पढ़ते हैं लोग, ताकि माइंड अच्छा विकसित हो। और आपके तो सिलेबस में है, इसलिए आपको तो ज़रूर पढ़ना चाहिए। और जो Chapter 4 है डायरी के पन्ने वाला, वो तो 100%, उसको तो मैं कहता हूँ 5-10 बार पढ़ लेना आप, इतना इंपॉर्टेंट है वो, ठीक है। उसको एज इट इज़ बहुत शानदार फॉर्मेशन के साथ में वो भी आपको मिलेगा। चलिए फिर ओम थानवी जी के द्वारा लिखा गया है Chapter नंबर 3, तो देखते हैं पाठ का सारा स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ओम थानवी का ये रचना जो है वो पूरा यात्रा वृत्तांत है, ठीक है। एक तरीके से जैसे अपन ट्रैवल करते हैं वो है, या फिर ऐसा मान लीजिए कि वो रिपोर्ताज का मिला रूप है। जैसे अपन कोई खोज करने वाले जो रिपोर्ट लिखते हैं उसके बारे में लिखते हैं, उनका मिला रूप है। लेखक ने विश्व की प्राचीनतम नगर सभ्यता जो सिंधु घाटी सभ्यता सबसे प्राचीनतम वो है, तो सिंधु घाटी के प्रमुख शहर मोहनजोदड़ो और हड़प्पा के खंडहर जो खंडहर पड़े हैं एकदम, उनके जीवंत शैली में वर्णन किया है। जीवन शैली, जीवंत शैली का मतलब होता है कि बिल्कुल कहते हैं ना आंखों देखा हाल, जीवंत शैली में वर्णन किया कि वो किस हिसाब कैसे अभी हैं, बिल्कुल प्रॉपर तरीके से। अतीत में दबे पाँव पाठ का सारांश निम्न प्रकार से देखते हैं अपन। पहला हेडिंग भी लगाई है अपन, सिंधु घाटी सभ्यता, उसको कैसे डिफाइन किया है, तो देखो कि पाकिस्तान के सिंध तथा पंजाब प्रांत, ये दो स्टेट है वहाँ के, सिंध और पंजाब, उन राज्य प्रांत का मतलब उन स्टेट में, उन राज्यों में विश्व की प्राचीनतम सिंधु घाटी सभ्यता के दो महानगर स्थित हैं, जिनका नाम हड़प्पा और मोहनजोदड़ो है, ठीक है, जिनके नाम क्रमशः मोहनजोदड़ो हड़प्पा है, ठीक है। इसका मतलब सिंध के अंदर मोहनजोदड़ो मान लो और पंजाब में हड़प्पा मान लो, ठीक है। सबसे पहले प्रसिद्ध पुरातत्ववेत्ता राखाल दास बनर्जी ने सन 1922 में इस स्थान की खुदाई कराने का कार्य प्रारंभ किया था, जो अपन ने क्वेश्चन आंसर में भी पढ़ लिया, ठीक है। उन्हें अनुभूति हुई, उन्हें ऐसा फील हुआ, ऐसा लगा कि इस स्थान पर ईसा से इस ईसा से पूर्व की सभ्यता दबी हुई है, ऐसा उनको लगा, ठीक है, ऐसा लगा। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, ठीक है, जिसको अपन India sorry Indian archaeological survey जो बोलते हैं, उनके महानिदेशक थे उस टाइम पर जॉन मार्शल, क्योंकि अंग्रेजों का राज था, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी शासन करती थी, तो उन्होंने ये पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग का स्थापना की थी। तो वो जो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण इंडियन आर्कियोलॉजिकल सर्वे जो होता है, उसके जो महानिदेशक थे, ऐसा मान लीजिए डायरेक्टर जो थे, वो थे जॉन मार्शल। उनके निर्देशन में, उनके निर्देशन में, ठीक है, निर्देशन या उनके निर्देश पर, हाँ ठीक है, उनके निर्देश पर खुदाई का व्यापक अभियान शुरू किया गया, ठीक है।
और इस उन्होंने आदेश दे दिया कि खोज करिए और निकालिए इसमें क्या निकलता है। अंग्रेजों का बड़ा शौक होता है ऐसा, और वाकई अंग्रेजों की यहाँ पर लूटा है तो उन्होंने दिया भी बहुत कुछ है भारत को, ठीक है। तो इस खोज ने भारत को मिस्र और मेसोपोटामिया जो कि इराक में, इराक एट प्रेजेंट इराक में है, उनकी प्राचीन सभ्यताओं के समकक्ष यानी बिल्कुल उनके बराबर लाके लाकर खड़ा कर दिया है। पहले इराक मैंने अपन पढ़ा भी था जब क्वेश्चन आंसर अपने पढ़े थे कि इराक की जो मेसोपोटामिया जो सभ्यता है उसको सबसे अच्छा माना जाता था, लेकिन जब इनकी खोज की गई तो उनसे भी टॉप लेवल की एक व्यवस्थित बस्ती जो अनुशासित बस्ती निकली। फिर देखो इस स्थान की व्यापक खुदाई, मतलब बड़े लेवल पे खुदाई की गई और यहाँ बड़ी तादाद में इमारतें, सड़कें, धातु पत्थर की मूर्तियाँ, चाक पर बने चित्रित भांडे, महरें, महरें नहीं ये मुहरें हैं, मुहरें, साजो सामान और खिलौने आदि मिले हैं, बहुत ज़्यादा मिले हैं। और जिस स्तूप की खुदाई के उद्देश्य से बनर्जी का मेनली एक स्तूप था उसको खोदना था, उनको ये नहीं पता था स्टार्टिंग में कि यहाँ कोई बस्ती निकल जाएगी, ठीक है। तो जिस स्तूप की खुदाई के उद्देश्य से बनर्जी महाशय इस स्थान तक आए थे वो एक प्राचीन सभ्यता को खोज निकाला। उनको ये आइडिया ही नहीं था कि इतनी प्राचीन सभ्यता निकल जाएगी, ठीक है। वह स्तूप सबसे ऊंचे चबूतरे पर स्थित था, 26 फीट ऊंचा चबूतरा था, उसके ऊपर बना हुआ था, अपने पढ़ा था क्वेश्चन आंसर में, ठीक है। स्तूप वाला चबूतरा मोहनजोदड़ो के सबसे खास हिस्से के एक सिरे पर, एक पोर्शन पर था, जिसे पुरातत्व की भाषा में गढ़ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गढ़। वो अपने लैंग्वेज में वर्ड लगा रखा है कि गढ़ है, ठीक है। तो जो 26 फुट ऊंचे चबूतरे के ऊपर बना होता है स्तूप, उसको उन्होंने जो ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे का जो स्टाफ है या जो विभाग है या जो सर्वेक्षण विभाग है, उसको क्या नाम दिया था उन्होंने? गढ़। और सारा शहर गढ़ से कुछ दूर पर, उसके चारों ओर आसपास में जो ये सारा शहर वो बसा हुआ था, ठीक है। ये जब खुदाई की तब पता चला। कुछ इमारतें दिखी हमने, अन्य इमारत, हेडिंग क्या लिखी अपने, अन्य इमारतें। तो देखो चबूतरे के पश्चिम यानी वेस्टर्न पोर्शन में सभी प्रसिद्ध इमारतों के खंडर हैं। खंडर हो गई, बिल्कुल टूटी हुई है, लेकिन बहुत फेमस इमारतें हैं। इनमें प्रशासनिक इमारतें भी है जिसे एडमिनिस्ट्रेशन ये चला करते थे, ठीक है भाई। जैसे अपना भी आज के भी तो प्रशासनिक संभालते हैं ना, वैसे प्रशासनिक इमारतें हैं। सभा भवन, जहाँ पर सभा होती थी सभा भवन है, यानशाला है, कोठार जो जहाँ पर धान रखते थे कोठार वो प्रमुख है। यहाँ पर सिंधु घाटी सभ्यता के अद्वितीय वास्तु कौशल का प्रतिनिधि एक महाकुंड है, यानी कि ऐसा महाकुंड है जहाँ पर वाकई ऐसा लगता है कि क्या ज़बरदस्त जो है वास्तु कौशल, बिल्कुल क्या आर्किटेक्ट थे लोग, क्या डिज़ाइन किया गया है। उसका महाकुंड एक उनका एक प्रतिनिधि है, मतलब उसका एक रिप्रेजेंटेटिव का की तरह काम कर रहा है, जो हमें एक सबूत के तौर पे काम कर रहा है। जो तब तब के अपने तब के ना जो तब के अपने मूल रूप में प्राप्त अभी तक वैसा का वैसा भी हमें मिला है।
नगर नियोजन की दृष्टि से मोहनजोदड़ो एक अनूठी मिसाल है, अनूठी मिसाल है, डिफरेंट तरह की। शहर की लगभग सभी सड़कें सीधी हैं या फिर आड़ी हैं, ठीक है। वास्तुकार इसे ग्रिड प्लान, जो मैंने आपको क्वेश्चन आंसर में बताया था, ग्रिड प्लान कहते हैं, ठीक है। आज भी चंडीगढ़ और इस्लामाबाद ग्रिड शैली के शहर है। आज भी तभी तो चंडीगढ़ जो शहर है उसको बहुत अच्छा शहर माना गया भारत का सबसे व्यवस्थित शहर, क्योंकि वो ग्रिड शैली पर बनाया गया शहर है। चौड़ी चौड़ी सड़कें या आड़ी तिरछी सड़कें, बहुत ही शानदार, ऐसे बिल्कुल जैसे ये सड़कें जो होती है इनमें खतरा ज़्यादा, ऐसी सड़कें जो होगी इसमें खतरा ज़्यादा रहता है, लेकिन या तो चौड़ी सड़कें होगी या फिर ऐसे गोल ऐसी आड़ी सड़कें होगी, इनमें जो है जो है क्या बोलते हैं इनको, एक्सीडेंट का खतरा कम रहता है। बहुत चौड़ी सड़कें हैं, बहुत ही शानदार, ज़्यादा बिल्डिंग नहीं है, फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर इतने इतने मंजिल के मकान है, सेकंड फ्लोर ज़्यादा मंजिल नहीं है, बहुत ही शानदार व्यवस्थित चंडीगढ़ वैसे ही बसाई हुई बसती है। ये फिर चंडीगढ़ जो शहर है वो ऐसा बसाया गया, ठीक है, इसी ग्रिड सिस्टम से। फिर नगर की बसावट की बात करें अगर अपन, तो सिंधु की बाढ़ से बचने के लिए इस नगर की सभी इमारतें मानव निर्मित कच्ची पक्की ईंटों से बनाए ऊंचे टीलों पर बनाई गई। टीले, ताकि जो बाढ़ वगैरह आए तो बाढ़ का पानी नीचे चला जाए, उनमें अंदर पानी ना आए, तो थोड़ी हाइट टीले बना के उसके ऊपर मकान बनाए गए थे, ठीक है, बनाई गई है। इस नगर की चौड़ी सड़कें और लंबी गलियां, कमरे, रसोई, खिड़की, सीढ़ियां आदि एक संतुलित नियोजित शहर का सुंदर नमूना है। एकदम जैसे अभी कोई सिटियाँ बसती है उस अकॉर्डिंग खिड़कियाँ वगैरह, चौड़ी सड़कें, लंबी लंबी गलियाँ सब नज़र आती है, रूम नज़र आते हैं, कमरे नज़र आते हैं। अब जो महाकुंड मिला है, स्विमिंग पूल एक तरीके से, उसके बारे में बात करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा जो आकर्षण का केंद्र है और वह है महाकुंड है। जो महाकुंड मिला है हमें, स्विमिंग पूल बोल सकते हैं, जो आधुनिक सभ्यता को भी अपने नियोजन के आगे नीचा दिखा रहा है। अभी आजकल की जो लोग सभ्यता के जो लोग हैं मॉडर्न, अभी वो भी इतना अच्छा नहीं बना सकते, उतना शानदार बनाया उस टाइम पर, सोचो, ठीक है, उनको भी नीचा दिखा रहा है। 40 फुट लंबा, 25 फुट चौड़ा और 7 फुट गहरा, यानी कि अंदर जमीन में वाले इस कुंड में उत्तर और दक्षिण, नॉर्थ और साउथ में सीढ़ियां उतरती है, ठीक है। उत्तर में एक दूसरे से विपरीत दिशा में खुलते मुंह वाले 8 स्नानागार है, 8 स्नानागार है, बाथरूम मान लीजिए। 3 और साधुओं के कक्ष है, साधु जो लोग होते हैं उनके कक्ष रूम बने हुए हैं, पक्की ईंटों के बने हुए हैं, वो भी पक्की ईंटों के, ठीक है। कुंड का तल जो है, जो बेस जो है वो और दीवारें चूने और पक्की ईंटों की बनी हुई है, आज भी एज इट इज वैसा ही है, ठीक है। पानी की व्यवस्था दोहरे घेरे वाले कुएं से की गई है। कुआं जो होता है वो दोहरे दोहरे घेरे वाले, दोहरे घेरे वाले, ठीक है, कुएं से की गई है, जिसमें जैसे दो पाइप मान लीजिए, वैसा दो घेरे बना दिए, उसमें पानी आता है। और कुंड के पानी को बाहर निकालने के लिए नालियां बनाई गई है, और जो पक्की ईंटों की बनी और ढकी हुई है, बिल्कुल ऊपर से कवर है, सीधा वहां से पानी निकलता हुआ बाहर जाता है। पानी निकासी का ये सुंदर ढंग इतिहास में पहले कभी नहीं मिलता। इतना प्यारा तरीका कि गंदगी ना हो, मक्खी मच्छर पैदा ना हो, ऊपर से कवर बहुत ज़बरदस्त। ऐसा किसी भी सिविलाइजेशन में, किसी भी सभ्यता में ऐसा नमूना देखने को नहीं मिला है, ठीक है। फिर बात करते हैं प्राचीन बौद्ध स्तूप। तो लगभग छब्बीस सौ टू सिक्स ज़ीरो ज़ीरो ईयर्स पूर्व, ईयर्स एगो बना हुआ एक बौद्ध स्तूप इस सभ्यता की प्राचीनता को सिद्ध करता है। ये 2600 वर्ष पहले एक बौद्ध स्तूप बना हुआ था, एक्चुअली उसकी खुदाई करने के लिए गए थे, नीचे पता चला वो बस्ती निकल गई, ठीक है, सिद्ध करता है। ये विश्व का सबसे पुराना, प्राचीन का मतलब प्राचीन स्तूप है, पुराना स्तूप है। ये एक मानव निर्मित पक्की ईंटों के चबूतरे पर स्थित है। पहले चबूतरा बनाया, उसके ऊपर इसको बनाया गया है। चबूतरे पर भिक्षुओं के कमरे, जो भिक्षु होते हैं ना, उन भिक्षुओं के कमरे उस चबूतरे पर बनाए गए हैं और आसपास में ऊपर फिर वो बनाया गया स्तूप, ठीक है। ये स्तूप गढ़ के एक सिरे पर स्थित है, क्योंकि राज्य सत्ता और धर्म सत्ता के केंद्र चार दीवारी के भीतर ही होते थे उस टाइम पर, ठीक है, क्योंकि राजाओं का राज था। और ये इमारत आज तक अपने मूल स्वरूप में वैसी की वैसी एज इट इज़ बची हुई है, बाकी सब खंडर हो गया, लेकिन ये जो बाल जो ये क्या नाम बौद्ध स्तूप है वो एज इट इज़ वैसा का वैसा है, बाकी सब तो खंडर हो गए लेकिन ये वैसा ही है। सिंधु घाटी की कृषि व व्यापार की अगर बात करें तो वह कैसा था, तो सिंधु घाटी सभ्यता पशुपालक एवं खेतियार सभ्यता थी। ज़्यादातर पशु पालते थे और खेतीबाड़ी करते थे। यहाँ से सूती कपड़े का निर्यात होता था, सूत की कताई के साथ साथ रंगाई का कार्य भी होता था, ठीक है। इससे सिद्ध होता है कि यहाँ कपास पैदा होता था, कपास पैदा होती थी, वरना कपास पैदा नहीं होगी तो फिर सूती कपड़े कहाँ से बनाए जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा ज्वार, बाजरा, रागी, जौ, खजूर, तरबूजा, सॉरी तरबूज और अंगूर भी पैदा किया जाता था। तांबे का ज्ञान होने से कृषि के जो औजार है वो तांबे के बनाए जाए, इसका मतलब लोग तांबे को भी जानते थे, पहचानते थे। ये सब उन्नत खेतियार व्यवस्था होने को प्रमाणित करता है। इसका मतलब ये है कि जो खेतीबाड़ी वाकई उन्नत किस्म की होती थी। ये बात होगी। नेक्स्ट, जॉन मार्शल की पुस्तक जो है वो देखते हैं कि सन 1922 में खुदाई के निदेशक जॉन मार्शल ने तीन खंडों में मोहनजोदड़ो की खुदाई का वर्णन किया है, ठीक है। इसमें एक बैलगाड़ी का चित्र भी दिखाया गया है, दिया गया है। सिंध प्रांत में एक सदी पहले तक उसी तरह की बैलगाड़ी का प्रयोग होता था।
एक साबुत इमारत में इस सभ्यता में प्राप्त अनेक वस्तुओं की प्रदर्शनी लगाई गई, जिसमें खुदाई में प्राप्त तांबे और कांसे के बर्तन, काला पड़ा हुआ गेहूं, मोहरें, वाद्य, चौक पर बने विशाल मृदभांड, मिट्टी के जो बर्तन बोलते हैं उनको जिनको, उन पर काले भूरे चित्र, चौपड़ की गोटियां, दीपक, मापतोल के पत्थर, तांबे का आईना, मिट्टी की बैलगाड़ी, दो पाटों वाली चक्की, कंघी, मिट्टी के कंगन, रंग बिरंगे पत्थरों के मनकों का हार और पत्थर के औजार आदि इस सभ्यता की समृद्धि के द्योतक हैं। ये वो सब चीज़ें हैं जो जॉन मार्शल की पुस्तक जो लिखी उसने, उसमें सारी बातें लिखी है कि ये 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 खुदाई करने पर ये ये चीज़ें हमें वहाँ मिली है। ठीक है, बहुत ईजी है, जो भी याद रह जाए अच्छी बात है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो बनेगा इन थ्योरी से बनता है। एक आडंबर रहित सभ्यता, आडंबर रहित सभ्यता थी ये। ठीक है, अजायब घर में औजार तो मिलते हैं पर हथियार नहीं मिलते, अर्थात ये एक शांतिप्रिय सभ्यता थी। ठीक है, फालतू के चौंचले आडंबर नहीं करती थी, लेकिन कोई अनुशासन अवश्य था, कोई ना कोई अनुशासन तो था, वरना क्योंकि डर बिना, थोड़ा बहुत डर होना जरूरी, डर बिना कोई व्यवस्था नहीं रह सकती। स्कूल में अब आप जाते हो, टीचर का डर है इसलिए आप अनुशासित रहते हो, वरना टीचर पाँच मिनट के लिए क्लास छोड़ के चले जाओ, जो माहौल आप बनाते हो ना मस्त वाला, वो चीज़ देख लो। ठीक है, तो जिसने इतनी महान सभ्यता को जन्म दिया, ठीक है, यहाँ भव्य महल, मंदिर या राजाओं को समाधियाँ नहीं मिलती कहीं पर भी, ऐसे फालतू के कुछ भी नहीं है। नरेश का मतलब राजा, राजा के सिर पर साधारण मुकुट है, सिंपल, मतलब सादा जीवन उच्च विचार के लोग थे। छोटी नावें हैं, बिल्कुल छोटी छोटी नावें हैं। उपयुक्त तथ्यों के आधार पर इस सभ्यता को लघुता में भी महत्ता की सभ्यता कह सकते, लघुता में बहुत महत्ता कहा जा सकता है। ठीक है, हाँ, भव्य नहीं कह सकते क्योंकि भव्य मंदिर, भव्य इमारतें, वो भव्य राजा ऐसा वो कुछ भी नहीं, नॉर्मल, इसलिए लघुता में महत्ता इनकी खास बात थी। मोहनजोदड़ो और हड़प्पा सभ्यता की अगर बात करें तो ये एक समृद्ध नगर सभ्यता है, दोनों ही दो बड़े शहर है ये सभ्यता के। यहाँ के लोगों में कला का महत्व ज़्यादा था, यहाँ के लोगों में कला जो है, आर्ट, उसका महत्व ज़्यादा था। उनकी वास्तुकला, नगर नियोजन, धातु और पत्थर की जो मूर्तियाँ, खिलौने, सुघड़ अक्षरों की लिपि, उन उसके उन, उनसे सौंदर्य भाव को प्रस्तुत करते हैं। वाकई बहुत तगड़े इस मामले में थे, मूर्तियाँ बनाने में, खिलौने बनाने में, ठीक है, इस वास्तुकला में, नगर नियोजन पूरी प्लानिंग करने में बहुत वो तगड़े थे। पुरातत्वविद काशीनाथ दीक्षित के नाम पर डी के क्षेत्र और डी के जी क्षेत्रों में शहर का विकास किया गया। शॉर्ट नाम लिखते हैं ना, डी के, डी के जी ऐसे उनके नाम से ही, जैसे अपन कह देते हैं ना कि ये एम आई रोड है, मिर्जा सॉरी मिर्जा इस्माइल रोड है, ऐसे ही ये अब्दुल कलाम रोड है, ऐसे अपन मतलब अलग अलग अपने नाम से उनके नाम रख देते हैं। ठीक है, तो वो एक बड़े शहर होते हों या फिर किसी को हमने ऐसा कह देते हैं या फिर किसी का स्टेचू बना देते हैं पर, ठीक है, तो वो सब बातें होती है, वेरी इंपॉर्टेंट है। तीस फुट चौड़ी बहुत लंबी सड़कों के दोनों ओर घर हैं, लेकिन सड़क की ओर दरवाज़ा नहीं है, ये खास बात है। तीस फुट चौड़ी सड़कों पर, लेकिन सड़क की ओर दरवाज़ा नहीं है।
दरवाजे अंदर गली में खुलते हैं, गली में खुलेंगे, रोड पर दरवाजे, मतलब इसका मतलब ये है कि जैसे सड़कों पर कोई यान जो भी चाहे तो रोड पर क्रॉसिंग ना हो, गली में दरवाजे खुलते हैं, ठीक है, ये भी अच्छी चीज़ थी। अंदर गली में खुलते हैं। सड़क के दोनों ओर समानांतर बनी तथा ढकी हुई पक्की नालियाँ हैं, सड़क के पैरेलल दोनों ओर, और हर घर में बाथरूम स्नान करें, और बस्ती में कुएं बने हुए हैं। पूरी मोहनजोदड़ो में लगभग 700 कुएं हैं, और ये जल सभ्यता भी, इसीलिए इसको जल सभ्यता, तर सभ्यता कहा जाता है। मैंने आपको जैसे क्वेश्चन आंसर बताया था, ठीक है। और डीकेजी क्षेत्र में घरों की दीवारें ऊंची और मोटी हैं। जो डीकेजी क्षेत्र है वहाँ पर घर की दीवारें थोड़ी ऊंची और मोटी हैं। यहाँ दो मंजिल के मकान भी बने हुए हैं। अधिकतर तीस बाई तीस का, यानी तीस इंटू तीस फुट के मकान हैं। काफ़ी बड़ा होता है तीस बाई तीस का मकान, ठीक है, बहुत बड़ा हॉल। और जो मुखिया के घर होता था, जो मेन हेड उनका होता था, वो दो आंगन और लगभग बीस तीस कमरे उनके बीच में होते थे। घरों की खिड़की और दरवाजों पर छज्जे नहीं है। खास बात ये, घरों पर जैसे अपन छज्जे लगाते हैं ना, वो छज्जे नहीं है। अच्छी बारिश होती थी, पानी की अधिकता खूब है। समापन बात की जाए तो सिंधु के पानी के रिसाव के कारण मोहनजोदड़ो की खुदाई का काम बंद कर दिया गया है, ठीक है, अब अभी रुकी हुई है क्योंकि सिंधु जो नदी है उसके पानी का रिसाव हो रहा है, इसलिए मोहनजोदड़ो की खुदाई का काम नहीं कर सकते। और यहाँ क्षार और दलदल की समस्या हो जाने से मौजूदा खंडरों को बचा कर रखना भी अब कठिन हो गया है, वो भी सड़ गल जाएंगे क्योंकि जब ट्वेंटी फोर आवर्स पानी वहाँ रहेगा तो फिर वो थोड़ी दलदल की बन जाएगी और लगभग वो तबाह हो जाएगी। एक्चुअली अभी सारा काम रुका हुआ है। तो ये थी बहुत ही शानदार Chapter अपना, ये कंप्लीट हो गया। पाठ का सार कोई सा भी Chapter हो बड़ा इंटरेस्टिंग होता है, इसको ज़रूर पढ़ा करो। Chapter 3 का पाठ का सारांश हो गया, अब एक Chapter 4 का और बचा है, उसके बाद में ये बहुत ही ज़बरदस्त चारों Chapter एक तरह से उपन्यास के तौर पर, नॉवेल के तौर पर पढ़ा करो, बहुत नॉलेजेबल चीज़ें होती है, ठीक है। तो ये था अपना Chapter 3 जो कि कंप्लीट होता है। ओके।